ਲਓ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਕਿਸਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਲਓ ਜੀ ਵੀਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ। ਤੋ ਚਲੋ ਵੀਰੋ, ਥੋੜੀ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਥੋੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੱਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਤੇ ਘਰ ਸੀਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਯਾਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਦਿਲੋਂ ਸਲੂਟ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਾਲ ਆਇਆ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਨੂੰ। ਤੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹ ਗਏ ਆ ਕੇ। ਤੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹਾਂ ਉਸ ਫੈਮਿਲੀ ਤੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਖੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਠੀਕ ਆ। ਤੋ ਇੱਕ ਭੈਣ ਸੀਗੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦੇ ਡਿਲੀਵਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੱਕ, ਤੋ ਉਹ ਵੀ ਧਰਨੇ 'ਚ ਆਏ। ਭੈਣ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ ਆ ਬਹੁਤ। तो अब कभी ना कभी यार दिमाग में ठंडी होती है, कभी गर्मी। लगता है आज किसी ना किसी क्लास लगेगी, लेकिन गाली वाली निकल गई ना तो भैया माफ़ कर दियो, ठीक है। पहले तो मैं लगाता हूँ क्लास भाई उन लोगों की, ये तीन साल की बच्ची वहाँ खड़ी हुई है और आप लोग क्या कर रहे हो, वही गंदे काम। मैंने इतने की शॉपिंग कर ली है, मैंने ये ले लिया, मेरे को मिस्टेक से ये भेज दिया है। तो आपका तो वो काम सिलसिला लगता बंद नहीं होगा। किसान भी मर गया ना, आप लोग फिर भी यू बैठ के यूट्यूब पे बैठे रहोगे लगता है मेरे को तो अब, क्योंकि आपकी इंसानियत टोटली ख़त्म हो चुकी है। मैंने आपकी कई लोगों की देखी है, वीडियो चेक करी है, मैंने कहीं भी भी कहीं भी लिखा हुआ फार्मर के बारे में नहीं देखा उन लोगों का। उनके अपने ही रोने होते हैं हर रोज़, मेरा ये प्रॉब्लम हो गई है, मेरा वो प्रॉब्लम हो गई है। ओ भाई, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो किसान की है आज। अगर किसान ही नहीं रहेगा तो सारी प्रॉब्लम भी नहीं रहेंगी बेटा। आज तो बड़े चाह से मैं इधर जा रहा हूँ, इधर जा रही हूँ। कभी ये बोला आपने कि मैं जाके किसान के साथ खड़ी हो रही हूँ, जहाँ मैं फिर किसान के साथ खड़ा हो रहा हूँ? नहीं, क्योंकि भाई आप लोगों का तो टाइम है यूट्यूब के बारे में। अगर आपको चेक नहीं आएगा तो आप अजासी कैसे करोगे, शॉपिंग कैसे करोगे, बाहर जाके गंद कैसे डालोगे? अबे वो तीन साल की बच्ची अगर वहाँ आई हुई है, तुम लोगों को तो चुल्ली पर पानी में मर जाना चाहिए। इससे आगे मैं तुम लोगों को कुछ नहीं अब बोल सकता हूँ यार, क्योंकि तुम्हारी ज़मीर मर चुकी है।
तुम लोग नहीं खड़े हो सकते किसान के साथ, मेरे को तो अब यही लगने लग गया है। अबे ये नहीं कुछ कर सकते यार, कम से कम किसान का दर्द तो दिखाओ। अपनी वीडियो बना के बाद में डालते रहो यार, बहुत टाइम पड़ा है तुम लोगों के पास। देखना कहीं देर ना हो जाए, बस यही आपको बोलता हूँ। जो वहाँ बैठे हैं वो तो कुछ ना कुछ करके आएँगे, इतना तो मेरे को भी पता है। वहाँ तो फतेह होएगी होएगी, no matter what, who's gonna stop or who's gonna cry about it, it's gonna get done soon as possible. It's end. 2020 ends, modi चूतिया एंड्स। ठीक है, तो आप लोगों को थोड़ी शर्म चाहिए। वो तो करके आ जाएँगे, तो आप उनके साथ खड़े हो सकोगे? कभी सोच लिया? नहीं, क्योंकि भाई टाइम ही नहीं है हमारे पास। तो हम तो इतने बिजी हैं, अपने बच्चों के लिए शॉपिंग करने जानी है, अपनी बीवी को कहीं खाना खिलाने लेके जाना है, जहाँ फिर अपनी बीवी को एयरप्लेन लेके देना है, जहाँ फिर अपनी बीवी को कॉर्बेट लेके देनी है। आपके पास तो इस चीज़ों के लिए टाइम रह गया है। लेकिन अब ये भूल चुके हो, जो गाड़ियों भी चलाते हो, जो लेते देते भी हो ना, जो खाना खाते हो ना, सारा कुछ वो किसान का ही होता है। अपने पाँव पे अगर खड़े हो जाते हो ना, वो किसान की वजह से होते हो। तो थोड़ी शर्म कर लो यहाँ पे, ठीक है। modi तो चूतिया है, आप लोग भी चूतिया बन रहे हो उसके साथ। भाई ये घटिया पंथी छोड़ो, जाहिल मत बनो, ये आखिरी टाइम है, खड़े हो जाओ, वरना पछताओगे फिर। वो लोग तो जीत कर आ जाएँगे, तो आपकी क्या इज्जत है, ठीक है। फिर तो आपकी यूट्यूब पे भी इज्जत नहीं रहेगी, क्योंकि कोई कमेंट नहीं करेगा ना। आज जो किसान के बेटे पागल हुए घर पे बैठे हुए ना, आप लोगों को चूतियों की तरह कमेंट कर रहे हैं। उनके तो माँ बाप वहाँ मर रहे हैं ठंडी में, लेकिन वो चूतिए लोग आपके ऊपर कमेंट करके बोलते हैं नाइस जी, नाइस जी, ये वो, ठीक है। उन लोगों को भी मैं लानत डालता हूँ। वहाँ पे कमेंट ये डालो कि भाई किसान के साथ खड़े हो जाओ, ये मूवियाँ मत डालो। उनको समझाओ प्यार से, गाली से नहीं। वो बेलड़ लोग, अब तो काम आ जाओ, ये तो फ्री का काम है। बहुत कमेंट गंदे कर लिए तुम लोगों ने, बहुत लड़कियों को तुम लोगों ने गलत बोल लिया। अब किसान के ऊपर है बेटा, खड़े हो जाओ। यार एक बात और है, कल से मेरे को खाया जा रही है, किसी ने पूछी, मैं कहीं स्टोर पे ऐसे ही रुका था गैस डालने के लिए गाड़ी में, तो वहाँ एक गोरी लड़की टीवी देख रही थी, तो वहाँ पे भी वो फार्मर का चल रहा था सारा सिस्टम, ठीक है। तो वो मेरे को पूछती आप Singh Family को बिलोंग करते हो? मैंने कहा यस।
तो आप फार्मर हो? मैंने कहा यस। तो उसने मेरे को एक अजीब सी बात पूछी जिसका मेरे पास आंसर नहीं था। मैं आप लोगों से लेना चाहता हूँ, मेरे पास तो खुद के लिए है इसका आंसर, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। उसने मेरे से एक बात पूछी थी, बोलती है आप लड़कियों को पीछे क्यों रखते हो वहाँ पे, लड़के आगे क्यों होते हैं? लेकिन आज किसान की बात है ये तो लड़कियाँ आगे होके बोल रही हैं। तो भाई लोगों, यहाँ पे मेरा दिमाग काम करना हट गया था, क्योंकि मेरे भी लड़की है, मेरी बच्ची जो है छोटी चौदह साल की है, मेरा बीच वाला लड़का पंद्रह साल का है, बड़े वाला अठारह साल का है। तो मैं तो भाई अपनी छोटी बेटी को दोनों से ज़्यादा प्यार करता हूँ और दोनों से ज़्यादा उसको स्पॉइल करता हूँ। उतना मैं अपने लड़कों को नहीं करता जितना मैं अपनी बेटी के लिए करता हूँ, क्योंकि मेरे लिए तो बेटी एक सब कुछ मेरी बेटी हुई है, क्या बोलूँ। क्योंकि लड़के लोग तो चूतिया होते हैं, ये तो भाई इधर उधर देखेंगे निकल लेंगे, ठीक है, और एंड पे लड़के लड़की काम आती है। तो भाई मैं उन लोगों को बोल रहा हूँ जो अपनी लड़की को पैदा होने से पहले ही मार देते हैं ना, आज उन लड़कियों की तरफ देखो जो अपने बाप के साथ, माँ के साथ, भाई के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ी हुई है। तो ये लड़कियों में फ़र्क छोड़ दो यार, इसका इम्प्रेशन बाहर भी पड़ता है। कभी ये सोचा करो, तुम लोग तो अपनी तेरी माँ को ये लगी नहीं है कि वो भाई उसने लड़की दी है, या तो फिर जो बेचारी भी शादी करके आई होती है उसको मार देते हो, जहाँ फिर लड़की को मार देते हो, जहाँ फिर उसको कहीं छोड़ आते हो। जिसको तो आप शादी करके लेके आए हो वो भी तो किसी की लड़की थी ना, उसको तो कहीं किसी ने छोड़ा नहीं है, वो तो आपके घर आ गई शादी करके, अपना घर वर छोड़ के आ गई है। उसने ये नहीं देखा मैं कहाँ जा रही हूँ, वो ब्लाइंडेड सीधी आपके घर पे आ गई, आपके घर को बना लिया, ये करती है, सुबह खाना बनाती है, उठ के ये बनाती है। तो फिर उसमें कमी क्या, उसमें कमी क्या रह गई है? आप तो बिस्तर में पड़े होते हो, खाना तो वही बनाती है ना, चाय तो वही बनाती है ना। उठ के जब दो पेग लगा के बोलते हो ये बनाओ वो बनाओ, वही बनाती है ना। तो फिर उसको जूती को समझा हुआ भाई, उसको भी तो बराबर का दर्जा दो ना।
आजकल की लड़कियाँ लड़कों से ज़्यादा स्मार्ट है और हेल्प करती हैं, इतना याद रखना। ये आप लोग लड़कों के ऊपर लाखों करोड़ों बर्बाद करते हो, पढ़ाई के ऊपर यहाँ भेजते हो, बाहर भेजते हो, ठीक है। लेकिन लड़की वही, चलो जी अठारह की होगी, उन्नीस होगी, शादी कर दो, अपने घर पे चली जाएगी। क्या वो उसका घर नहीं है जहाँ बैठी है वो? शादी करने से वो पराई होगी क्या? हाँ मानता हूँ आप लोगों की शायद सोचनी अलग हो, मेरी अलग है। मैं तो अपनी बेटी को हमेशा बोलता हूँ कि तू सब शादी करेगी ना, यहाँ से सिर्फ दस मिनट के रास्ते पे घर लेने का है, ज़्यादा दूर नहीं, ठीक है। ये नहीं कोई मेरे को लालच है उससे कोई नहीं, मेरे को यही है मेरी बेटी मेरी आंखों के सामने रहे। मैं वो बाप हूँ, मैं उन लोगों से जाहिल बाप नहीं हूँ जो अपनी बच्चियों को या तो अंदर मार देते हैं या फिर पैदा होने के बाद उनको कहीं रोडों पे छोड़ दिया, मंदिरों में छोड़ दिया, मस्जिद में छोड़ दिया, कहाँ कहाँ छोड़ देते हो आप लोग। अबे लानत है। और जो तुम्हारी माँ तुमको ये गंदे गंदे डायलॉग सिखाती है, ये वो है, ये वो है, बांझ है, ये है, अगर किसी को बच्चा नहीं हुआ लड़की तो बांझ बोलते आप, क्यों भाई? अगर वो आपकी कुछ होती या आपकी बेटी होती या आपकी बहन होती, फिर उसको कोई आगे बोले ऐसा, आप जर सकते हो? भैया दूसरी को बोलना बहुत इजी है, लेकिन जो दिल पे होता है ना, दूसरों को तो सभी बोल सकते हैं, लेकिन अपनों को बोलना बहुत पड़ती है बाप। ये याद रखो, लड़की को हमेशा लड़कों से आगे रखो। और मैं उन लड़कियों को भी बोलता हूँ जो वहाँ पे किसान के आगे खड़ी हुई है, I am so proud of you guys, great job, keep it up. बहुत बहुत प्राउड हूँ, मेरी खुद की बेटी है इसलिए मैं प्राउड हूँ आप लोगों को। मेरी बेटी भी ऐसी हुई है, हर काम में साथ देती है मेरा। बेटे नहीं, वो तो बस गेम खेल ली, टीवी देख लिया या घूम फिर आए, ठीक है। वो बच्ची है, उठ के पहला ये पूछती है बेटा क्या बाप डैडी क्या खाना है, ठीक है। तो भाई बच्चियों को आगे कर लो, मैं सभी को बोलता हूँ, ताकि कोई बाहर आज के बाद मेरे को ये ना पूछे कि लड़कियों को क्यों पीछे रखते हैं वहाँ पे। अब फैसला मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ इस बात का।
मैं कोई इतना वो बड़ा प्रीच नहीं करने वाला हूँ, कुछ और नहीं हूँ। मैं सिर्फ दिल की बात कर जाता हूँ, क्योंकि दिल पे बहुत कुछ लगा हुआ है। और फिर जब कोई मेरे को ऐसा बोल देता है ना आगे से, वो तो और भी दिल पे लग जाती है, अंदर से रोन निकल जाता है कि यार लड़की ने क्या कसूर कर दिया, उसको या तो मार दिया या कहीं छोड़ दिया। इसका किसी के पास आंसर होना, प्यार से देना, गलत तरीके से मत देना। फिर मैं तेरी वो हाल करूंगा जिसने मेरे को गलत तरीके से दिया, तू आगे भी नहीं सोचा होगा, ठीक है। और किसान के पास जाओ, वहाँ खड़े हो जाओ। modi अपनी चालें चल रहा है, वो ड्रामेबाजी कर रहा है, और ये मीडिया जो नई नई खबरें लगा रहा है कि भाई बस इतने दिन में ये होने वाला है, सोलह तारीख को दिल्ली खाली हो जाएगी। ये पहले मैं मीडिया वालों को बोलता हूँ, चूतियो कितने में बिके थे, उससे डबल मैं देता हूँ, आप किसान के लिए खड़े होके बनाओ वीडियो। वो लिखो कि वो मर रहा है वहां पे, वो लिखो ठंडी में कैसे खड़े हुए हैं तीन साल के बच्चे, वो दिखाओ माओं की टांग टूटी हुई है फिर भी वहां बैठी हुई है, वो दिखाओ जो मेरी बहन आज एक हफ्ते के बाद बच्चा पैदा होने वाला है पर लेकिन आज वो खड़ी है, वो दिखाओ जो बाप बैठे सूखे सूखे फिर भी वहां आके खड़े हुए हैं। अबे वो क्यों नहीं दिखा सकते? क्योंकि तुम्हारी ज़मीर मर चुकी है। तुम लोगों के लिए सिर्फ पैसा बाकी है और कुछ नहीं है। ये modi सोदी कुछ नहीं है, ये तो गया बेटा, थोड़े दिन और है। वो जब गिद्दड़ की मौत आती है ना तो गांव की तरफ दौड़ता है, अब modi की मौत आई है तो वो किसानों की तरफ दौड़ा है, ठीक है। लेकिन आप या लो ना जो बिके हुए चार पैसे के लिए, मैं उन पे लानत डालता हूँ और थूकता भी नहीं हूँ, क्योंकि आप थूकने के लायक भी नहीं रहे हो, आप सिर्फ पैसे के लायक रह गए हो। आपकी ज़िंदगी एक झंडू बाम की बन चुकी है, जहाँ मर्जी लगा लो, ठीक है। तो अगर थोड़ी ऐसा, थोड़ी सी भी आप में इंसानियत बची है ना कहीं, किसान के साथ जाके नारे लगाओ, किसान जिंदाबाद, किसान जिंदाबाद। फिर मूवी भेजो मेरे को, मैं खुद शेयर करूंगा, खुद कमेंट करूंगा, और मैं लिख के देता हूँ। मैं उतनी देर तक शेयर करूंगा जितनी तक आपको जितने शेयर चाहिए थे या सब्सक्राइबर चाहिए थे नहीं मिलेंगे, पर अगर आप किसान पे डालोगे, ठीक है, वरना तो फिर देख लो मैं तो गालियां देता रहूंगा जब तक आप उठ के किसान के साथ नहीं खड़े होगे। कई लोगों को मेरी ये वीडियो गलत लगेगी, वो मेरे को टेंशन नहीं है। किसी को नीचे भी लगेगी, वो भी टेंशन नहीं है।
हाँ, जिनको अच्छी लगेगी वो इसको शेयर आगे ज़रूर कर देना यार, ताकि लड़की का दर्द जो है ना उसको मेरे को आंसर मिल जाए। अगर आप असली बाप हो तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करोगे। अगर आप भी उन लोगों से ही हो जो बेटियों को नीचे रखना चाहते हैं तो मैं लानत डालता हूँ आप लोगों पे भी, ठीक है। आज की लड़की बहुत ऊपर जा चुकी है बाप, वो पहले वाला नहीं है, घर की जूती नहीं है लड़की। कल का फ्यूचर लड़की है, लड़के नहीं है। लड़कों का तो बस वही चूतिया बनती, किसी के आधे कपड़े देख लिए वो ये सेक्सी है, ये आर्ट है, ऐसा ही बोलने का ना आपको, और तो कुछ बोल नहीं सकते हो आप। आप उसको बोलोगे भाई ये मत कर, ऐसे मत कपड़े, ये नहीं बोलोगे आप, क्योंकि आपको वो अच्छा नहीं लगेगा। क्योंकि जो आपकी ऊपर की बिल्डिंग है ना वो खाली है, उसमें गंदी भरा है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो अभी आप लोग ऐसे करो, अपनी गंदी दुकानें उठा के कहीं और ले जाओ, लड़कियों पे गलत काम छोड़ दो, क्योंकि लड़की ही एक है। आपकी माँ भी लड़की हुई थी एक दिन, आपकी बहन भी लड़की हुई है। ये पहले सोचो दूसरी के ऊपर कमेंट करने के लिए। कई लड़कियों को अच्छा लगता है, I don't know, मेरे को कोई टेंशन नहीं है, उनकी अपनी होती है। लेकिन जो घराने की लड़की होती है, जो इज्जत वाली लड़कियाँ होती है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनको गलत कमेंट मत मारो। वो एक कल का फ्यूचर है, ठीक है। अगर किसी के पास इसका आंसर मिल जाए मेरे को देना जरूर, ताकि मैं भी उसको बता सकूँ जिसने मेरे को पूछा है। modi, तेरे दिन छोड़ने रह गए, क्रिसमस भी आने वाली है, लोगों ने गिफ्ट खोलने हैं ना, तेरे दिमाग के खोलने हैं यार। जब भी कुछ होता है किसान ही क्यों आता है आगे? किसान बनाए, सब कुछ करे, पैसा सरकार लगाती है। हाँ, लेकिन अब अगर आप सरकार से लेना चाहते हो तो आप ट्रिपल दे के आते हो, तो फिर इसको यहीं पे एंड कर दो यार। एक हिसाब मत रखो अब, अब टोटली इसका हिसाब करो, सारा कुछ किसानों के हाथ में लो, ताकि खुद ही अपनी प्राइस बनाओ तुम लोग, कितने में मिला था कितने में बेचना है। ये नहीं कि किसी गरीब की जान ले लो बेचते समय, क्योंकि हम तो देखते हैं कि भाई यहाँ बन गए पैसे, लेकिन ऊपर वाला आपको दूसरी नज़र से देखता है। तो फिर जिस दिन कान के नीचे लगती है क्या होता है आपको भी पता है, समझदार को इशारा काफ़ी होता है। तो भाई लोग, modi को तो जाना ही जाना है। मैं आप लोगों को फिर बोलता हूँ, आप सुधर जाओ, किसानों की वीडियो डाला करो। ये जो बाद में सारा कुछ है, फिर बहुत टाइम पड़ा है, फिर डालेंगे। ठीक है? किसान जिंदाबाद।